दोस्तो नमस्कार आज की इस वीडियो में मैं आपको EMRS होस्टल वार्डन के रिजल्ट से रिजल्ट महुत्पुन जानकारी रेके आया हूँ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने माला हो कि EMRS होस्टल वार्डन का रिजल्ट कब तक आ सकता है दोस्तो ये मारेस ने होस्टल वार्डन का एकजाम 17 दिसंबर 2020 को कंड़क्ट करवाया था लेकिन दोस्तो अभी तक ये मारेस के वेबसाइट पर कोई भी ओफिस्यल जानकारी नहीं दी गई है ये कि आपको जनवारी के इंड में एंसर की देखने को मिल सकता है क्योंकि 2024 में दोस्तो सेंडरल गवर्मेंट का एलक्षन है और दोस्तो सर्कार चाहेगी कि जादा से जादा ज्वाइनिंग हो जाए जिससे मेरी राजनिती में हल्प हो सके तो इसलिए दोस्तो आपको राष्ट जनवारी तेक हर हालत में एंसर की देखने को मिल जाएगा उसके बाद दोस्तो आपको 4-5 दिनों का समय दिया जाएगा जिसमें अगर आपको किसी भी कोश्चन पर अबजेक्शन है तो आप अबजेक्शन कर सकते हैं उसके बाद दोस्तो आपजेक्शन की का बिंडों बंध हो जाएगा उसके बाद दोस्तो एक से 2 मेना बाद आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा एक से 2 मेना बाद क्यों दोस्तो क्योंकि E-Amaris ने होस्टर वार्डन का एकजाम्त offline mode में conduct करवाया है जिस कारण से दोस्तों अधिक मात्रा में candidate होने के कारण इसमें एक से दिर महिना का दोस्तों समय लगेगा और दोस्तों E-A-MARS का जो school बगरा है उसका भी session दोस्तों March से अप्रेल में start होता है जिस कारण से E-A-MARS खुद चाहेगी कि बंदों का selection March से अप्रेल के बीच में हो ताकि उसको starting season से joining करने का मौका मिल सके और वो E-A-MARS के guideline को प्रॉपरी समझ सके इसलिए दोस्तों आपको हर हालत में March से अप्रेल में joining या E-MARS कोश्टर बार्डर में देखने को मिलेगी तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इससे वीडियों महतुकुन जानखारियों के साथ तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद